तो हेलो गाइस, आज की इस वीडियो में मैं आपसे बात करूंगा कि आप जो है म्यूचुअल फंड में sip में पैसे कैसे इन्वेस्ट करते हो। sip से मतलब मेरा मतलब है आपके बैंक अकाउंट से हर महीने एक अमाउंट काट लिया जाएगा जो आप म्यूचुअल फंड में इन्वेस्ट करना चाहते हैं, जो अमाउंट आपने सेलेक्ट किया है। जैसे कि दो हज़ार किया है तो दो हज़ार आपसे आपके अकाउंट से काट लिए जाएंगे, या पाँच हज़ार सेलेक्ट किया है तो पाँच हज़ार आपके अकाउंट से यहाँ पर काट लिए जाएंगे। तो अब हम यहाँ से एक जो है म्यूचुअल फंड सेलेक्ट करेंगे और फिर आपको बताएंगे कि मतलब कि आगे की जो जो प्रोसेस है वो इसी वीडियो में आपको बताएंगे, है ना। तो यहाँ पर एक मैंडेट प्रोसेस भी होती है, वो हम नेक्स्ट वीडियो में जानेंगे, क्योंकि अगर हम इस वीडियो में जानेंगे तो जो वीडियो है वो काफ़ी ज़्यादा बड़ी हो जाएगी और मैंडेट को समझाने में काफ़ी टाइम लगता है। तो हम यहाँ से जो है आई सी आई सी का ही जो म्यूचुअल फंड है उसी को यहाँ से सिलेक्ट कर लेंगे और उसके बाद आप नीचे देख सकते हो यहाँ पर लिखा है मंथली sip. तो इसका रिटर्न भी आपको देख लीजिए एट पॉइंट परसेंट, मतलब एट से थोड़ा परसेंट ज़्यादा था। तो हम यहाँ पर जो है मंथली sip पर क्लिक करेंगे और यहाँ से जो है एक हज़ार रुपये का अमाउंट डालेंगे, ठीक है। तो मैंने यहाँ पर एक हज़ार रुपये का जो अमाउंट है वो यहाँ पर डाल दिया है आप लोगों के सामने। और यहाँ से मैं सेलेक्ट करूँगा एक तारीख, जिस तारीख को मेरे बैंक से जो है एक हज़ार रुपये काट लिए जाएंगे, है ना। और मेन डेट वाली जो वीडियो आएगी उसी में हम ये भी जान लेंगे कि मतलब क्या चार्जेस क्या लाएगा हर महीने के बैंक से जो पैसे कटेंगे, सिग्नेचर वगैरह चार्ज, वो एक अलग प्रोसेस होगी, ठीक है ना। वो मतलब नेक्स्ट वीडियो में आपको बता दूंगा। तो यहाँ से एक तारीख हमने सेलेक्ट कर लिया। तो देखो अब हमने एक तारीख यहाँ से जो सेलेक्ट करा है उसको क्या करना पड़ेगा, कंफर्म करना पड़ेगा। जब हम यहाँ से इसको कंफर्म कर लेंगे तो यहाँ पर एक ऑर्डर प्लेस्ड होगा। ऑर्डर प्लेस्ड होगा तो हमारे जो पैसे हैं वो सक्सेसफुली इन्वेस्ट नहीं हो जाएंगे, क्योंकि अभी हमको मैंडेट भी सेट करना है। तो यहाँ से हमने जो है मतलब ऑर्डर तो प्लेस्ड हो जाएगा। तो ये हो गया हमारा ऑर्डर प्लेस्ड। तो अब नेक्स्ट प्रोसेस की ओर चलते हैं।
तो गाइस सबसे पहले हमने क्या कर लिया, हमारा जो है ऑर्डर प्लेस्ड कर दिया। तो अब हम यहाँ पे आएंगे, हमारी जो सेटिंग है तो उस पर आ जाएंगे, है ना। और आपको यहाँ पर ऑप्शन देखने को मिल जाएंगे काफ़ी सारे। तो आपको जो है बैंक एंड ऑटो पे पर जो रेड में आ रहा है यहाँ पर देख सकते हो आप यहाँ पर, ठीक है, सेट ऑटो पे पर क्लिक करना है, ठीक है। तो उसके बाद जो भी अकाउंट से आप पैसे कट करना चाहते हैं तो आप उस पर क्लिक कर देंगे। तो उस पर क्लिक करने के बाद आपको सेटअप पर क्लिक करना पड़ेगा, ठीक है। तो सेटअप पर हम क्लिक करेंगे, है ना। तो सेटअप पर क्लिक करने के बाद आपको जो है नेट बैंकिंग या फिर आप डेबिट कार्ड से कर सकते हैं। तो मैं नेट बैंकिंग से करूंगा। तो यहाँ पर मैंने जो है सबमिट पर क्लिक कर दिया। तो मैं फटाफट अपने डिटेल्स वगैरह डाल के जो है वो लॉगिन कर लेता हूँ, ठीक है, और अकाउंट को वेरीफाई कर देता हूँ। तो आपको भी इस हिसाब से करना पड़ेगा। और आप कौन सा बैंक यूज़ करते हैं कमेंट में बताना, ताकि कि उसकी नेट बैंकिंग से अगर आपको प्रॉब्लम हो नहीं हो पा रहा है तो मैं उस पर जो है वीडियो बना दूंगा, अगर आप पासवर्ड वगैरह भूल भाल गए हो तो, ठीक है। कैसा पासवर्ड क्रिएट करना है, क्योंकि यहाँ पर काफ़ी लोगों को पासवर्ड क्रिएट करना ही नहीं आता है नेट बैंकिंग का। ओके, तो मैं लॉगिन करता हूँ यहाँ पर।
सो गाइस हमने जो है हमारी बैंक को वेरीफाई यहाँ पर कर दिया है, रिक्वेस्ट रिसीप्ट ओके। तो अब ये दो से सात दिन में जो है वेरीफाई कर लेगा, है ना। तो हम यहाँ से डन पर क्लिक करेंगे। अब सेंड टू बैंक है ना स्टेटस, अब यहाँ पर जो है बैंक को सेंड कर दिया जाएगा। तो अब यहाँ पर हमको एक जो है फॉर्म भी देखने को मिलता है। तो सेटअप ऑटो पे पे क्लिक करेंगे और साइन फॉर्म पर क्लिक करेंगे तो हमको जो है एक फॉर्म यहाँ पर दिया गया है, उसको अपलोड साइन इन फॉर्म करना है। तो हम इसको कैसे करेंगे ये हम नेक्स्ट वीडियो में जानेंगे, है ना। और ये फॉर्म को आपको प्रिंट करवाना पड़ेगा। तो अभी ये वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करना, क्योंकि वीडियो जो है काफ़ी लंबा हो जाता। और अभी जो है शाम हो रही है, अभी मैं मार्केट जाऊंगा, फिर मतलब कल जाऊंगा और इसको निकलवाऊंगा और फिर आप लोगों को सुबह बता दूंगा, है ना। मतलब ये वीडियो ज़्यादा बड़ी नहीं होगी, बट समझाने में काफ़ी मतलब समझाना पड़ेगा कि कहाँ साइन इन करना है, कैसे मतलब आपको फॉर्म को सबमिट करना है, कितना करना है, कैसे फ़ोटो क्लिक करना है, सब कुछ बताना पड़ेगा। तो मिलते हैं दोस्तों अगली वीडियो में, बट वीडियो को लाइक ज़रूर करना, क्योंकि इस वीडियो को बनाने में बहुत ज़्यादा मेहनत लगी है, क्योंकि यहाँ पर इंटरनेटिंग बैंकिंग से साइन इन करना इतना आसान नहीं होता है, ठीक है। तो पासवर्ड को रीसेट करने में मतलब एक दो घंटे लग गए मेरे को, ठीक है। तो इस वीडियो को प्लीज़ लाइक कर देना। मिलते हैं दोस्तों अगली वीडियो में।